आज हम बात करते हैं ई वॉलेट की, यानी डिजिटल वॉलेट और मोबाइल वॉलेट। ये क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, कितने सेफ़ हैं। वॉलेट का मतलब होता है बटुआ। जैसे आप अपने बटुए में पैसे रुपये रखते हैं, इसी तरह जो ई वॉलेट होते हैं या डिजिटल वॉलेट होते हैं, उसमें पैसा दिखता नहीं है, लेकिन वो होता है इलेक्ट्रॉनिक तरीके से। और ये कई तरह के होते हैं और इनमें जो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है वो है मोबाइल वॉलेट, यानी ऐसा बटुआ जो मोबाइल के साथ चलता है। वॉलेट्स को या तो कुछ कंपनियां चलाती हैं, जैसे कि आप किसी कंपनी से सामान ख़रीदते हैं, वो कहते हैं भाई अगली बार ख़रीदेंगे तो आपको कुछ डिस्काउंट मिल जाएगा। वो कहते हैं हमारे यहाँ से सामान ख़रीदते रहेंगे तो पॉइंट जोड़ते रहेंगे। तो एक तरह का एक बटुआ है उनका जिसमें पॉइंट जमा होते जा रहे हैं, जिनका उपयोग आप बाद में कभी कर सकते हैं। इससे आगे ऐसा होता है कि वो कंपनियां कहती हैं भाई आप हमारे पास कुछ पैसा रख दीजिए, उसी में से आप ख़रीदते रहिए। लेकिन जो सबसे ज़्यादा प्रचलित वॉलेट है, विशेषकर मोबाइल वॉलेट, वो है जो मोबाइल ऐप से चलते हैं और कुछ बड़ी कंपनियां इनको चलाती हैं। कोई भी कंपनी भारत में मोबाइल वॉलेट नहीं चला सकती जब तक कि उसको लाइसेंस नहीं मिला होता, और ये लाइसेंस तब मिलता है जबकि सरकारी एजेंसियां देख लेती हैं कि ये ऐप पूरी तरह सुरक्षित है। पेमेंट की बहुत सारी ऐप होती हैं, कुछ उनमें से वॉलेट होती हैं, कुछ वॉलेट नहीं होती, और वो UPI की मदद से चलती हैं। अब दोनों में अंतर देखिए, हम बता रहे हैं। वॉलेट का मतलब तो हुआ आपके पास बटुआ है, बैंक से या क्रेडिट कार्ड से पैसा आपके बटुए में जमा हो गया। जैसे कि आपके पास पेटीएम का वॉलेट है, उसमें आपने बैंक से पाँच हज़ार रुपये रख दिए। अब आपका बिजली का बिल आया एक हज़ार दो सौ का, तो आपने यहाँ से दे दिए, तो उसमें बच गए तीन हज़ार आठ सौ। कल को आपने मोबाइल चार्ज किया तीन सौ पचास का, तो उसमें तीन हज़ार चार सौ पचास रुपये बच गए। तो उस बटुए से खर्च होते रहेंगे, अगली बार आप फिर उसमें पैसे डालेंगे, जिसको कहते हैं टॉप अप करना, और ये खर्च करते रहेंगे। लेकिन आजकल के जो ज़्यादातर ऐप हैं, पेटीएम, मोबीक्विक, फ़ोनपे वगैरह, ये अपना वॉलेट भी चलाती हैं और, और साथ में UPI से भी जुड़ी हैं। तो इसलिए जैसे देखिए, ये ऐसा आपको कहीं क्यूआर कोड दिख जाएगा किसी दुकान में, तो आपने जब अपने मोबाइल से इसको स्कैन किया तो इसमें अगर आपके पास पेटीएम का ऐप है तो वो कहेगा कि भाई आप पेटीएम के वॉलेट से पैसा देना चाहते हैं या UPI से। अगर आपके फ़ोन में पेटीएम का ऐप नहीं है फिर भी वो इसको पकड़ लेगा। जैसे आपके फ़ोन में फ़ोनपे का ऐप है तो वो UPI से जुड़ जाएगा। UPI का तंत्र क्या करता है कि जब आप उसमें PIN डालते हैं और उससे कहते हैं कि भाई इतना रुपया दे दो या ले लो, तो वो सीधे आपके खाते में या तो उतना पैसा डाल देता है या उतना पैसा उसमें से निकाल लेता है। कुछ payment app ऐसी हैं जो कि केवल UPI के ऐप हैं, उनमें वॉलेट वाला सिस्टम नहीं है। जैसे गूगल पे है, वो अपने पास पैसे नहीं रखता। जब आप गूगल पे से किसी को पैसे देते हैं तो वो आपके खाते से जोड़ के खाते से उतना पैसे निकाल लेता है। ऐसे ही भीम ऐप है। अब अगर आपने कभी कोई वॉलेट या payment app नहीं खोली तो ये बहुत सरल है।
इसके लिए क्या करना है, जैसे कि और ऐप आप डाउनलोड करते हैं, मोबाइल में प्ले स्टोर में जाइए और इनमें से कोई भी एक ऐप डाउनलोड कर लीजिए। जब आप उसको खोलेंगे तो पहली बार में वो आपसे आपके कुछ डिटेल लेगा, आपको अपना नाम देना होगा, आपके मोबाइल से लिंक होगा और आपके बैंक से या आपके किसी क्रेडिट डेबिट कार्ड से जुड़ जाएगा, क्योंकि इसमें पैसा वहीं से आएगा। और अगर आपको ज़्यादा सुविधाएं चाहिए और कुछ लिमिट ज़्यादा चाहिए पैसों की, तो आपको केवाईसी कराना होगा, यानी कि कुछ और डिटेल लेके आपको कंफर्म करेगा कि ये व्यक्ति भरोसे का है। इन मोबाइल ऐप के और UPI की payment app के सबके बड़े फ़ायदे हैं। एक तो आपको कैश साथ में नहीं ले जाना पड़ता, छोटे पैसों की झिकझिक नहीं रहती, पॉकेट मारी का डर नहीं रहता, पैसे की कोई सीमा भी नहीं रहती, ख़त्म हो गया तो फिर आप बैंक से उसमें ले लेंगे पैसे और जुड़ जाते हैं। इनका उपयोग आप कई तरह से कर सकते हैं, बिल पेमेंट में, फ़ोन रिचार्ज में, पैसे भेजने में किसी को, फ़ीस जमा करने में या कोई चीज़ ख़रीदने में, और डिस्काउंट वगैरह मिलते रहते हैं। बहुत सारे कंपनियों के साथ इनके संबंध इस तरह के होते हैं कि अगर आप इन ऐप का उपयोग करें तो कंपनियां आपको डिस्काउंट देती हैं। हालांकि ये आपस में इनका धंधा है, पहले ये कीमतें बढ़ा देती हैं, फिर वो डिस्काउंट के नाम पे कम कर देती हैं, लेकिन इससे दुखी होकर फ़ायदा नहीं है। अगर डिस्काउंट मिल रहा है तो उसका फ़ायदा उठा लीजिए। बहुत साथियों के दिमाग में हमेशा ये भ्रम रहता है, हमेशा ये डर रहता है कि क्योंकि हमारा बैंक का अकाउंट इसके साथ लिंक्ड है तो ये सेफ़ नहीं है, तो हमारा तो सारा पैसा वहाँ से खाली हो जाएगा। देखिए, अपने आप में चाहे ये वॉलेट की ऐप हो चाहे UPI के ऐप हो, दोनों बहुत सेफ़ हैं। जैसा हमने बताया, इनको लाइसेंस तभी मिलता है जब ये सेफ़ पाई जाती हैं। वॉलेट एक अलग तरह से सेफ़ है क्योंकि ये तो बटुआ है। बटुआ अगर खो गया या किसी ने ले लिया तो उतने ही पैसे का नुकसान होगा जितने उसमें हैं। तो आप इसमें बहुत ज़्यादा पैसे नहीं रखिए, और अगर किसी ने आपको ठग भी लिया तो उतने ही पैसे जाएंगे जितने की वॉलेट में उस समय पड़े हुए हैं। और UPI का सिस्टम बहुत सेफ़ है, इसमें दो पासवर्ड मांगता है, पहली बार तो ऐप में जाने के लिए, और दोबारा जब ट्रांजैक्शन यानी कि सौदा होना होता है, पैसे का लेन देन होता है, तो उस समय दोबारा PIN मांगता है। अब अगर आप कोई गलती करेंगे तो आप ठगे जाएंगे, तो इसलिए कुछ सावधानियां रखनी ज़रूरी हैं। और हमने कई सारे वीडियो बनाए हैं कि किस तरह से fraud हो रहे हैं, किस तरह सावधानी रखें। और UPI के बारे में तो एक बहुत विस्तृत वीडियो भी है, इन सब के लिंक हम नीचे दे रहे हैं, उनको ज़रूर देखिए। हाँ, हमने ये देखा है अपने अनुभव से भी और औरों के अनुभवों से भी सीखा है कि कई बार क्या होता है कि जब इंटरनेट ठीक नहीं होता है या इनके सिस्टम में थोड़ा गड़बड़ी हो जाती है तो ये रुक जाती हैं। तो बहुत परेशानी तब होती है कि आप किसी दुकानदार को पैसा दे रहे हैं, अब उस समय गोला घूमने लग गया कि भाई ये पेंडिंग है, यानी कि उसको, यानी कि ऐप आपको ये भी नहीं बता रहा कि पैसा उसको भेज दिया या ये भी नहीं कह रहे हैं कि फेल हो गया। तो आप इंतज़ार करते रहते हैं, दुकानदार भी इंतज़ार करता है। और ये करीब करीब सभी ऐप में पाया गया है कि ऐसा हो सकता है, लेकिन ये हमेशा नहीं होता, सौ में से एक आध बार कभी हो जाता है। अच्छा, एक कुछ लोग पूछते हैं कि इन ऐप में से सबसे अच्छी कौन सी है। देखिए, हम किसी एक का नाम नहीं लेंगे, ये सारी ऐप जो यहाँ लिखी हुई हैं ये सारी ठीक ठाक ऐप हैं। तो इनमें से किसी भी एक या एक से ज़्यादा ऐप का आप उपयोग करिए, कोई चिंता की बात नहीं है। बस ठगों से सावधान रहिए, तो इसके आपको फ़ायदे ही फ़ायदे मिलेंगे, कोई नुकसान नहीं होगा।